अस्सलाम viewers, मैं Rizwan Cheema, welcome back with another video of capital smart city. आज के इस वीडियो में capital smart city की जो एक्सेस रोड वन है, जहां से आप Chakri Road से एंटर होके मेन एम टू मोटरवे तक जा सकते हैं, उस रोड के हवाले से बताऊंगा। एंड ओवरऑल उस रोड के नेबरहुड में जो काम हो रहा है, जिन सेक्टर्स पर डेवलपमेंट हो रही है, उसके हवाले से इस वीडियो में एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहले अगर बात करें Chakri Road पर capital smart city के तीन रास्ते हैं, जिनमें से दो रास्ते मुकम्मल ऑपरेशनल हो चुके हैं और तीसरे रास्ते पर अभी तक काम शुरू नहीं हुआ। जो थर्ड रास्ता है वो जाके executive block को कनेक्ट करेगा Chakri Road के साथ। राइट now ये एक्सेस रोड वन है, जिसकी विड्थ बनती है 180 फीट वाइड और इस पे मेन जो capital smart city का अपना फ्लैगशिप गेट होगा Chakri Road वाली साइड पे, वो इस रास्ते पे बनेगा। अगर हम बात करें एंट्री पॉइंट की, तो एंट्रेंस के साथ ही इस 180 फीट रोड के आपके राइट साइड पे और लेफ्ट साइड पे रेजिडेंशियल ब्लॉक हैं, मासिवाय overseas prime one के सेक्टर एम के, जो रोड के बिल्कुल लेफ्ट साइड पे वाक़ है, जहाँ पे कुछ आपको पार्शियल पार्ट ब्राउन हुआ भी नजर आ रहा है। ये वाला एरिया जो बनता है ये चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स बनते हैं और इसके अलावा यहाँ पे कोई और कटिंग मौजूद नहीं है। राइट साइड पर अगर बात करें तो पूरा सेक्टर जो है ये सेक्टर जी दस मरला का सेक्टर है, मासिवाय स्ट्रीट नंबर वन के जो 180 फीट रोड वाइड जो साइड है उसको फेसिंग है और उसकी बैक वाले जो प्लॉट्स हैं वो जो प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम वो वन कनाल के हैं और उन पर सोसाइटी की तरफ से विलास कंस्ट्रक्ट करने के बाद उन विलास को लेटर स्टेज पे मेंबर को सेल किया जाएगा। क्या रेट होगा, इन payment plan होगा इन विला का, अभी तक सोसाइटी की तरफ से ऑफिशियली ये रिवील नहीं किया गया। अगर हम लेफ्ट साइड पर देखें तो जहाँ पे सेक्टर एम ख़त्म होता है और वहाँ से आगे सेक्टर जी और के स्टार्ट हो जाते हैं। अब इन सेक्टर्स की अगर बात करें, ये सेक्टर पूरे के पूरे नॉन डेवलप है, इनमें कोई एक स्ट्रीट भी ऐसी नहीं है जहाँ पे आपको डोम्स नज़र आ रहे हैं। ये वाला सारा एरिया जो है ये सेक्टर जो है जी और के का बनता है, जहाँ पे अभी तक सोसाइटी की तरफ से डेवलपमेंट जो है वो नहीं की गई। राइट साइड पे जो वन कनाल के विलाज हैं, इन विलाज का जो मोस्टली ग्राउंड फ्लोर का लेंटर है वो डल चुका है और फर्स्ट फ्लोर का लेंटर कुछ घरों का डल गया है और कुछ पे भी काम हो रहा है। बाकी मजीद जब डेवलपमेंट होगी वहाँ पे तो मैं अपडेट कर दूंगा। अब इस रोड के लेफ्ट साइड पे सारा सेक्टर के आ गया है और राइट साइड पे सारा सेक्टर एच है। अगर हम सेक्टर एच की बात करें तो वहाँ पे जितने प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम वो वन कनाल के प्लॉट्स हैं, उसमें किसी और कटिंग के प्लॉट्स जो हैं मौजूद नहीं हैं। अब इसमें overseas prime में सेक्टर जे और जो सेक्टर एच बनते हैं अपोजिट साइड पे हैं, सेक्टर के और sector H opposite side facing है। सेक्टर के में जो प्लॉट्स हैं वो दस मरला के प्लॉट्स हैं। सेक्टर एच में जैसे कोई प्लॉट नॉन डेवलप नहीं है, इस तरह सेक्टर के में कोई प्लॉट डेवलप नहीं है। वहाँ का सारा का सारा एरिया जो है मोस्टली कुछ आपको पार्शियल पार्ट नजर आता है छोटा सा सेक्टर जे का, जहाँ पे थोड़ी सी ब्राउनिंग हुई है। ये प्लॉट जो आपको नजर आ रही है ग्रीन, ये पार्क के रिजर्व प्लॉट है। अभी इस पर एक्चुअली जो स्ट्रीट्स हैं प्लॉट की वहाँ पे काम का आगाज़ नहीं हुआ। जब वहाँ पे डेवलपमेंट होगी सोसाइटी की तरफ से तो मैं इंशाल्लाह उस हवाले से भी डिटेल से अपडेट कर दूंगा। अब सेक्टर एच की एक और ख़ास बात है कि सेक्टर एच के दरमियान से एक रास्ता है जो आके जाकर मिलता है सेक्टर ओवरसीज़ ईस्ट को, और ये रास्ता पहले एग्जिस्ट नहीं करता था मास्टर प्लान में। सोसाइटी ने रिसेंटली इस रोड को ऐड किया है, जिस रोड की विड्थ बनती है हंड्रेड फीट और इस रोड को डायरेक्टली एक्सेस दी है। जो एक्सेस रोड पे ब्रिज नंबर आप कह लें तीन ब्रिजेस बने हुए हैं, जो सेंटर वाला ब्रिज है overseas prime sector one F के साथ, वहाँ के उस एक्सेस मिलती है, तो उस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस का हामिल है। Right now overseas east block को एक वाहिद एक्सेस जो मिलती है एम टू मोटरवे से, वो इसी रोड से मिलती है। उसके आगे इसी रोड पर अगर जाते हैं तो ये आपका ब्रिज आता है। इस ब्रिज की लेंथ है four hundred रनिंग फीट और इसकी विड्थ बनती है 120 फीट। इस इस ब्रिज के लेफ्ट साइड पे जो आपको ब्लॉक नज़र आ रहा है ये executive block शुरू हो जाता है, एग्जीक्यूटिव डिस्ट्रिक्ट। इसमें याद रहे कि सिर्फ बी ब्लॉक और सी ब्लॉक है डेवलप्ड है और डी ब्लॉक पे पार्शली काम हुआ है, बाकी तमाम का तमाम जो ब्लॉक है वो नॉन डेवलप है। राइट साइड पे सारा गोल्फ कोर्स है। अब यहाँ पे जो रोड आपको नज़र आ रहा है, सेंटर में रोड है 180 फीट वाइड, उसके बाद बीच में एक लीनियर पार्क है, उसके बाद फिर 120 फीट वाइड रोड है। अब यहाँ पे आगे लेक व्यू कमर्शियल आते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाई थी लेक व्यू कमर्शियल की, मैं दोबारा रिपीट करता हूँ कि लेक व्यू कमर्शियल की अहमियत इस लिहाज से बहुत ज़्यादा अहम है कि इनके सामने पहले 76 फीट की पार्किंग, फिर 180 फीट रोड, फिर 120 फीट रोड, तो टोटल मिला के इसके सामने जो विड्थ बनती है रोड की वो बनती है 376 फीट वाइड रोड, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कमर्शियल पॉइंट ऑफ व्यू से कि जब आप कमर्शियल प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट करते हैं तो उसमें आपकी रोड की विड्थ जो है वो बहुत ज़्यादा मैटर करती है। अगर आपके प्लॉट के सामने रोड की विड्थ जो है वो सौ फीट की है तो उसकी वर्थ सौ फीट के लिहाज से होगी, अगर दो सौ फीट या तीन सौ फीट या चार सौ फीट की विड्थ है तो उसकी वर्थ उस लिहाज से बनती है, क्योंकि जितना बड़ा रोड होता है उतनी ही प्लॉट की वर्थ लेटर स्टेज पर जाके ज़्यादा होती है। फिर उससे आगे overseas central शुरू हो जाता है। overseas central का सेक्टर जी है और जी ब्लॉक के अंदर इस वक्त जो है स्ट्रीट की अलाइनमेंट शुरू हो गई है। Nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen street जो है इनकी अलाइनमेंट प्रॉपरली शुरू हो गई है। अब यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से सीवरेज के काम और उसके अलावा प्रॉपरली यहाँ पे जो कारपेटिंग और जो बाकी काम है वो मुकम्मल किए जाएंगे। राइट साइड पे जो आपको प्लॉट नज़र आ रहा है ये two hundred fifty two point seven कनाल का पार्क प्लॉट है, जो कि सोसाइटी की सेंट्रल जामिया मॉस्क होगी। एक तो जामिया मॉस्क आपको ओवरसीज़ ईस्ट में नज़र आती है जो बन रही है, ये सोसाइटी की ग्रैंड सेंट्रल जामिया मॉस्क होगी जो इस प्लॉट पे कंस्ट्रक्ट होगी। इसके अपोजिट साइड पे देखा जाए तो ओवरसीज़ ईस्ट का, overseas central का सेक्टर एफ है और उससे आगे लेफ्ट साइड पे सेक्टर ई है। ये तीन सेक्टर इस जंक्शन के साथ बनते हैं जो आपको राउंड अबाउट नजर आ रहा है। इसके साथ सेक्टर जी है, सेक्टर ई है, सेक्टर एफ है। और राइट साइड पे जो आपको नया नया पार्क अभी कारपेटिंग होता हुआ नजर आ रहा है, यानी इस पर जिस दिन ये वीडियो रिकॉर्ड हुई थी इस रोड पर पूरे कारपेटिंग हो रही थी, इस कारपेटिंग वाले रोड पर एक्सेस जो है पीछे जाके चार सौ फीट रोड मजीद एक्सटेंड होगी। ये एटीन लेन रोड है, टू लेन बीच में मेट्रो की है, बीआरटी की, बाकी रोड के दोनों साइड पे आठ आठ लेन की रोड है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है क्योंकि इससे पहले इतनी वाइड रोड इस्लामाबाद की डोमेन में किसी और हाउसिंग सोसाइटी को देखने को नहीं मिलती। उस रोड से आगे एक्सेस लेते हैं डॉक्टर एनक्लेव, और डॉक्टर एनक्लेव से डायरेक्ट एक्सेस लेके आप main M two motorway interchange पे भी जा सकते हैं। इससे पहले मैं मजीद डिटेल्स में जाऊँ, मैं सबसे पहले देखते हैं गूगल अर्थ लोकेशन पे ये जो रोड है इसका एग्जैक्ट लोकेशन जो है वो कहाँ बनती है। तो स्क्रीन पे capital smart city का मास्टर प्लान देखते हैं। मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो बेसिकली वो इस रोड की है। अगर आप मास्टर प्लान पे मेन एंड टू एंड देखें तो मैं आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ। ये जो रोड है बेसिकली मास्टर प्लान पे चक्री साइड से शुरू होता है। अब यहाँ से अगर देखें पहले सेक्टर जी है, ये विलास बन रहे हैं, उससे आगे जाके सेक्टर एच है और ये रोड जाके एक्सेस करता है आगे इस ब्रिज को, और इस ब्रिज के लेफ्ट साइड पे सारा executive block बी है और इसके राइट साइड पे सारा गोल्फ कोर्स का एरिया है जहाँ पे ये ग्रासिंग हुई हुई है। इसके साथ आगे ये लेक व्यू कमर्शियल है, फिर आगे आपका overseas central का सेक्टर जी आता है, इसके सामने ग्रैंड जामिया मॉस्क है और उससे आगे ये सेक्टर एफ है और ये सेक्टर ई वाली साइड आती है। इन दोनों सेक्टर्स को सोसाइटी अभी डेवलप कर रही है और फिर आगे डॉक्टर एनक्लेव और डॉक्टर एनक्लेव से आगे डायरेक्ट एम टू मोटर पर एक्सेस मिल सकती है। अब ये जो रोड है ये सारा एंड टू एंड कारपेटेड है। जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की थी कि मिनिमम विड्थ इसमें पचास फुट बनती है और मैक्सिमम विड्थ इसमें जाके चार सौ फुट की बनती है और फिर आगे वन एटी फीट की मेन विड्थ बनती है।
इस पार्ट पे आके ये वाला पार्ट है, यहाँ पे रोड की विड्थ 376 फीट वाइड है। फिर आगे टू दोबारा यहाँ से आगे 180 फीट वाइड हो जाती है, जो कि एंड तक जाके Chakri Road को Chakri Road को बेसिकली कनेक्ट करती है विद एम टू मोटरवे। यानी कि जिस भी इंडिविजुअल ने आज की डेट में Capital Smart City के थ्रू एम टू मोटरवे को यूज़ करना हो, उनके लिए यही रोड यूज़ करना एक किस्म की कंपल्शन है। Again back to real time footage. इस वक्त दोबारा अपने स्क्रीन पे वही जो मेन 400ft road से एक्सेस लेके आप डॉक्टर एनक्लेव में जाते हैं और डॉक्टर एनक्लेव से CSC interchange आपको बैकग्राउंड में नजर आ रहा है। ये सारा एरिया जो बनता है Capital Smart City का एंड टू एंड कारपेटेड है। So viewers, this was it from today. अगर आपको Capital Smart City या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।